ये एक सवाल मिला है मुझे एक स्टूडेंट निहार अग्रवाल से, और सवाल सर्कुलर मोशन के बारे में है और मेल है। Good evening sir, in concepts of physics H C VERMA chapter circular motion worked out example 13। तो एक किताब में जो बना हुआ एग्जाम्पल है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसलिए वो पहले एग्जाम्पल पढ़ देते हैं ताकि वो क्वेश्चन अपने को समझ में आए। तो वो जो क्वेश्चन की बात कर रहे हैं 13 नंबर की, उसमें है a table with smooth horizontal surface is turning at an angular speed omega about its axis. तो एक चित्र भी बना है इसके अंदर में, ऐसा डिस्क है और ये इसके परपेंडिकुलर डिस्क के परपेंडिकुलर जेड एक्सिस है, और यहाँ पे, यहाँ पे कुछ ग्रूव है, अभी पढ़ता हूँ मैं सवाल, और इसमें ये एक्स एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, और इसके अंदर में एक पार्टिकल है जो कि किसी डिस्टेंस एक्स पर है इस समय, ऐसा। तो ऐसा एक चित्र बना हुआ है, इधर ये वाई एक्सिस है, और a table with a smooth horizontal surface is turning at an angular speed omega about its axis. और ये जो पूरी table है वो ऐसे घूम रही है, ये पूरी table जो है वो ऐसा घूम रही है। A groove is made on the surface along a radius. ये रेडियस के अलोंग एक ग्रूव काटा हुआ है, एक खांच बनाई हुई है यहाँ पे। A groove is made on the surface along a radius and a particle is gently placed inside the groove at a distance a from the center. एक पार्टिकल को यहाँ से ए डिस्टेंस के ऊपर जेंटली यहाँ पर ऐसे रख के छोड़ दिया जाता है। A particle is gently placed inside the groove at a distance a from the center. Find the speed of the particle with respect to the table as its distance from the center becomes L. तो ये जो है ये ए डिस्टेंस पे छोड़ा जाता है इसको, और बाद में जब ये एल डिस्टेंस पे पहुंच जाए उस समय में पूछा जा रहा है कि इस पार्टिकल की स्पीड क्या होगी। और ये सवाल बनाया गया है और बना करके इसमें अंत में दिखाया गया है कि इसकी जो स्पीड है ये अगर जहां आप छोड़ेंगे वहां से ये चलेगा, एक्स एक्सिस की तरफ चलेगा इस फ्रेम में, और इसकी स्पीड जो अंत में निकल करके आएगी वो होगी omega square root L square minus A square. तो जैसे जैसे ये एल बढ़ता जाएगा ये स्पीड भी बढ़ती जाएगी, यानी इस खांच के अंदर में ये पार्टिकल ऐसा चलेगा, ऐसा चलेगा इस खांच के अंदर में। table पूरी घूम रही है, खांच भी घूम रहा है, और उसमें ये पार्टिकल जो है खांच के अंदर में ऐसे आगे बढ़ेगा इस तरह से। ये इसमें सवाल बना हुआ है।
जो सवाल बना हुआ है उसमें कोई संदेह नहीं है निहार को, उसकी सारी अलजबरा सब कुछ उसको ठीक ठीक समझ आ रहे हैं, लेकिन अंत में जो परिणाम आ रहा है वो उनको थोड़ा संदेह में डाल रहा है। अब फिर से मैं पढ़ता हूँ, in concepts of physics H C VERMA chapter circular motion worked out example 13, a table with smooth horizontal surface is turning वगैरह वगैरह, distance from the centre becomes L. प्रश्न अब यहाँ है, I can not understand which force is making the ball move out in the ground frame. तो यानी ये सवाल जो बनाया गया है वो सभी रोटेटिंग table के फ्रेम से बनाया हुआ हुआ है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ग्राउंड फ्रेम से अगर देखते तो जो ये बॉल है ये बाहर की तरफ, इस, इस एक्सिस से बाहर की तरफ ऐसा दूर जा रहा है। तो ये कौन सा फोर्स है जो इसको दूर लेके जा रहा है, इस एक्स को कौन बढ़ा रहा है, कौन सा फोर्स है जिसके कारण कि इस ग्रुप के अंदर में ये आगे की तरफ पुश हो रहा है, ये इनको, इनकी समस्या है। तो I can not understand which force is making the ball move out in the ground frame. I ask my teachers but was not satisfied वगैरह वगैरह। एक इसका दूसरा पार्ट भी है, वो मैं कहूँगा, पहले ये पार्ट कर ले। तो प्रॉब्लम ये है कि अगर ये स्मूथ है table, फ्रिक्शन नहीं है, और जो खांच है उसकी जो दीवारें हैं वो भी फ्रिक्शनलेस हैं, तो ये इस खांच में ओरिजिन से दूर जा रहा है। तो ओरिजिन से दूर, जबकि उसको जेंटली प्लेस किया गया था, शुरुआत में उसको जेंटली प्लेस किया गया था, उसने चलना शुरू किया है और इसकी स्पीड बढ़ती जा रही है खांच में, अगर आप table पर से देखते तो इसको बाहर की तरफ कौन ले जा रहा है? ये table के फ्रेम से तो उत्तर बहुत साफ है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है जो कि ले जा रहा है, लेकिन वो ग्राउंड फ्रेम से एनालिसिस करना चाहते हैं, ग्राउंड फ्रेम से इसको बाहर कौन सा फोर्स लेकर के जा रहा है। तो पहली बात तो ये है कि ग्राउंड के फ्रेम में बाहर की तरफ जा रहा है, हमसे दूर जा रहा है, तो जरूर हमसे दूर की तरफ उस दिशा में कोई फोर्स होगा। ये एक बिल्कुल सही बात है ये, लेकिन मैं आपको एक उदाहरण दे करके और, और भी भ्रमित करने की कोशिश करता हूँ। आप एक सर्कुलर मोशन पर सोचिए, हमने कोई स्ट्रिंग बांध करके या कैसे भी करके या इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के कारण से जैसे भी एक पार्टिकल है जो कि एक सर्कल में चल रहा है और यूनिफॉर्म स्पीड v से चल रहा है, ओमेगा बराबर v by R. Angular speed अगर देखेंगे तो ओमेगा बराबर v by are.
ऐसा ऐसा चल रहा है। इस पर विचार करिए, इस ग्राउंड फ्रेम से इस पर विचार कीजिए। ये पार्टिकल हमसे दूर नहीं जा रहा है, इसका जो डिस्टेंस है हमसे, वो डिस्टेंस हमेशा फिक्स है। पार्टिकल यहाँ रहे, यहाँ रहे, यहाँ रहे, सर्कल में जब चले, सर्कल में जब चले तो उसमें आर चेंज नहीं कर रहा है, तो ये आर इज कांस्टेंट, ये हमसे कांस्टेंट दूरी बनाए हुए है। लेकिन कांस्टेंट दूरी बनाए रखने के लिए एक अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है जो इसको टर्न कर रहा है। ये जो, ये जो फोर्स है अंदर की तरफ, जो भी यहाँ से अट्रैक्शन का फोर्स होगा, सन अर्थ का सिस्टम सोच लीजिए, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन का सिस्टम सोच लीजिए, या रस्सी में बांध करके और मास है उसका सिस्टम सोच लीजिए, कुछ तो है जिसको अंदर की तरफ फोर्स लगा रहा है। So R is constant but F is not zero. जो फोर्स है, फोर्स किस दिशा में? ये रेडियल डायरेक्शन में, रेडियस बढ़ा रहा है, बढ़ाने घटाने की बात हो रही है ना, तो रेडियल डायरेक्शन में, रेडियल डायरेक्शन में जो फोर्स है वो फोर्स है, है वो m into V square by R है, और अंदर की ओर है, अंदर की ओर है। तो जो अपना एक परसेप्शन होता है कि अगर कोई चीज़ स्थिर है, किसी एक दिशा में चल पड़ी तो ज़रूर उधर फोर्स होगा, फोर्स बराबर एम टाइम्स ए। इससे हम लोग ये बात सोचते हैं, अगर स्थिर है और चल पड़ी मतलब एक्सेलरेशन है, और एक्सेलरेशन है तो जिस दिशा में चल पड़ी है उसी दिशा में एक्सेलरेशन है, उसी दिशा में फोर्स चाहिए। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि अगर हम बाहर की ओर को एक दिशा बोलें, बाहर की ओर को एक दिशा बोलें, यानी रेडियल डायरेक्शन को एक दिशा बोलें, तो पार्टिकल उस दिशा में नहीं जा रहा है, वो रेडियल डायरेक्शन में नहीं जा रहा है, वो हमसे दूर नहीं हो रहा है, हमसे नज़दीक नहीं हो रहा है। आर में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। आर को अगर आप दो बार डिफरेंशिएट करोगे तो वो नहीं बदल रहा है, पहली बार डिफरेंशिएट करोगे वो भी नहीं बदल रहा है, आर फिक्स्ड है, D R D T zero है, D two R D T square zero है, लेकिन तब भी फोर्स है और उसको जीरो रखने के लिए मुझे फोर्स लगाना पड़ रहा है। अब आप सोचो, अगर मैं इसको, इस फोर्स को जीरो करूं, इस फोर्स को अगर मैं जीरो करूं, यानी ये इतना अंदर की तरफ लग रहा है, मैं एक बाहर की तरफ फोर्स लगा दूं और इसके, इसके साथ में एक और फोर्स लगा दूं बाहर की ओर, रेडियल डायरेक्शन में, तो क्या करेगा? इतने के कारण से आर नहीं बदलता है, इतने के कारण से वो बाहर की तरफ उसमें कोई मोशन पैदा नहीं हो रहा है, और हमने एक्स्ट्रा एक बाहर की तरफ फोर्स लगा दिया तो अब तो उसको, अब तो उसको बाहर जाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ इन दोनों को मिला के सोचिए तो टोटल फोर्स तो जीरो है, टोटल फोर्स तो जीरो है, लेकिन ये बाहर की ओर ये अपनी दिशा नहीं होती है, एक्स एक्सिस की दिशा होती है, वाई एक्सिस की दिशा होती है, जेड एक्सिस की दिशा होती है, लेकिन बाहर की ओर आप कंपोनेंट लेकर के करोगे कि वो डिस्टेंस अगर हमने चेंज करना है या नहीं करना है तो उधर की तरफ फोर्स लगेगा या नहीं लगेगा, वहाँ पर ऐसा नहीं होगा। तो इस कारण से आप ग्राउंड फ्रेम से अगर देखते हैं तो मेरा बॉल इस खांच में बाहर की तरफ यानी इस तरफ को चल रहा है, इस तरफ को चल रहा है, ऑफकोर्स table घूम रही है, इस तरफ को चल रहा है, लेकिन इस तरफ को चल रहा है का अर्थ ये नहीं है कि इस आर दिशा में, इस रेडियल डायरेक्शन में एक फोर्स होना चाहिए, ये नहीं है। हम इस सिंपल एग्जाम्पल से भी देख रहे हैं और आप इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। मैं आपको एक रिजल्ट केवल बता रहा हूँ कि अगर रेडियल डायरेक्शन की आप बात करेंगे तो रेडियल डायरेक्शन का जो एक्सेलरेशन है, रेडियल डायरेक्शन में अगर आप एक्सेलरेशन देखना चाहते हैं तो वो d two R D R D T square इतना नहीं है, ये तो है अपनी जगह पर, ये तो अपनी जगह पर है, लेकिन इसके साथ में कुछ और भी टर्म्स आते हैं, कुछ माइनस और कुछ डी थीटा डी टी यानी ओमेगा का स्क्वायर और इनटू are, ऐसा कुछ, ऐसे कुछ और टर्म्स आने वाले हैं। तो ऐसा तो फोर्स अगर आप देखते हैं तो yes, force is mass times radial, इस डायरेक्शन का फोर्स अगर आप देखेंगे तो ये ऐसा बनेगा, ये ऐसा बनेगा, ये ओमेगा है, ये, ये ऐसा बनेगा। तो केवल इसके साथ में आप इसको मत मिलाइएगा, इसके साथ में आप इसको मत मिलाइएगा, ये भी साथ में मिलेगा तब ये चीज़, ये चीज़ होकर के आएगी। इनके प्रश्न का दूसरा पार्ट है कि अगर हम table के फ्रेम से देखें, even if we see in pseudo frame the velocity which we have calculated is with respect to this frame, but according to me there should also be a velocity omega times radius perpendicular.
यानी table के फ्रेम से देखने पर भी इनको लग रहा है कि इसके परपेंडिकुलर एक और वेलोसिटी ऐसे होनी चाहिए इसकी। तो table के फ्रेम से अगर आप देखेंगे तो आपकी खांच जो है वो स्थिर है और वो खांच में ना इधर जा रहा है ना उधर जा रहा है। तो ग्राउंड के फ्रेम से यस आप जो कह रहे हैं ठीक है, ग्राउंड के फ्रेम से देखेंगे तो खांच में ऐसे चल रहा है और खांच ऐसे चूंकि टर्न कर रही है इसलिए ऊपर भी जा रहा है। लेकिन ये जो जिसको आप सूडो फ्रेम कह रहे हैं यानी table का फ्रेम, उसके फ्रेम में तो यही लाइन फिक्स्ड है, तो जो पार्टिकल का मोशन है वो भी इसी लाइन पर है, इधर उधर नहीं है। इस कारण से हालांकि यहाँ फोर्स है, इसके खांच के कारण से फोर्स है, लेकिन वो फोर्स भी किसी सूडो फोर्स से बैलेंस हो जा रहा है। तो कुल मिला करके table के फ्रेम में ये ओमेगा इंटू are नहीं होना चाहिए। हाँ, अगर आप ग्राउंड के फ्रेम में जाएंगे तब उसको जोड़ने की ज़रूरत पड़ेगी।